हेलो दोस्तों, I hope सब ठीक होंगे। आप देख रहे हैं medicineinfomer चैनल। आज हम लेके आए हैं आपके लिए कुछ नई जानकारी। आज हम बात करेंगे M2tone के बारे में। ये एक ayurvedic charak company की आने वाली medicine है जो कि आपको tablet फॉर्म तथा syrup दोनों फॉर्म में मिल जाएगी। अब हम जानेंगे इसकी पूरी जानकारी, इसके uses, doses तथा sideeffects के बारे में hindi में। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखें। M2tone syrup के प्राइस की बात करें तो इसका जो 200 सौ एम एल की पैकिंग आती है वो आपको 120 से लेकर 130 रुपये में मिल जाएगी तथा जो इसकी दूसरी पैकिंग साढ़े चार सौ एम एल की आती है वो आपको 200 से लेकर 210 रुपये में मिल जाएगी तथा इसकी जो tablet की पैकिंग है वो 30 गोली की पैकिंग आती है वो आपको 160 से 170 रुपये में मिलेगी तथा जो इसकी 20 गोली की tablet की पैकिंग आती है वो आपको 120 रुपये में आसानी से मिल जाएगी। अब हम जानेंगे M2tone के uses के बारे में। ये syrup महिलाओं में पीरियड की प्रॉब्लम को ठीक करने में उपयोग में लिया जाता है, जैसे कि इरेगुलर पीरियड हो उस समय फीमेल को ये syrup डॉक्टर द्वारा दिया जाता है। रेगुलर पीरियड को हम समझें तो महिलाओं को 21 दिन से लेकर 35 दिन के बीच में पीरियड होते हैं। ये उनका एक पीरियड आइडल होता है, वो सब फीमेल का अलग अलग होता है। अगर किसी फीमेल को पीरियड आइडल में से नहीं आ रहे, उनको आगे पीछे हो रहे हैं, तो उसे हम पीरियड इरेगुलर कहते हैं। उसमें डॉक्टर द्वारा ये syrup M2tone तथा tablet दी जाती है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसके अलावा कोई महिला है जिसे लंबे समय से पीरियड नहीं आए, जिसे हम एमिनोरिया कहते हैं, उस समय भी डॉक्टर द्वारा उन्हें ये tablet दी जाती है तथा syrup दिया जाता है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसके अलावा कोई फीमेल हो जिसे पीरियड के दौरान heavy bleeding हो रही हो, उन्हें ये syrup दिया जाता है तथा इसके अलावा किसी को पीरियड के दौरान पेट दर्द, स्ट्रेस तथा एंजाइटी हो, ये ज़्यादातर प्रॉब्लम जिन्हें रिसेंटली पीरियड आने शुरू हुए हैं उन्हें ये प्रॉब्लम ज़्यादातर फेस करनी पड़ती है। उस वक्त भी डॉक्टर द्वारा ये M2tone syrup तथा tablet दी जाती है और अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसके अलावा किसी को पीरियड के दौरान तथा पीरियड के बाद शारीरिक कमजोरी हो, उस वक्त भी डॉक्टर द्वारा ये M2tone syrup तथा tablet इन दोनों में से दी जा सकती है। इसके अलावा किसी फीमेल को इरेगुलर पीरियड हो, उन्हें प्रेगनेंसी कंज्यूम करने में दिक्कत परेशानी आ रही हो, उस समय भी डॉक्टर द्वारा ये M2tone syrup उन्हें दिया जाता है और उनके जो पीरियड इरेगुलर हैं वो रेगुलर हो जाते हैं और उन्हें प्रेगनेंसी कंज्यूम करने में कोई परेशानी नहीं आती और वो प्रेग्नेंट हो सकते हैं। उस वक्त भी डॉक्टर द्वारा ये syrup तथा tablet दी जाती है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है और फ़ायदा होता है। इसके अलावा कोई महिला है जिसे PCOD, polycystic ovary syndrome नाम की एक बीमारी है। इस बीमारी में फीमेल की ओवरी की जो आउटर लेयर होती है वहाँ पे सिस्ट गांठ हो जाती है। इसके अलावा ओवरी का साइज भी बढ़ जाता है, जिस वजह से पेट दर्द होना, एक्ने होना, मोटापा बढ़ जाना तथा हार्मोनल चेंज हो सकते हैं। इसमें भी डॉक्टर द्वारा M2tone syrup तथा tablet दी जाती है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसके अलावा जैसे कि कुछ लोग बोलते हैं M2tone syrup तथा tablet लेने से वेट लूज होता है या नहीं होता? अगर किसी का weight PCOD polycystic ovary syndrome से बढ़ा है तो उस वक्त ये syrup तथा tablet लेने से उनका वेट कम होता है। अगर उनको PCOD की बीमारी है तो उस वक्त उनका वेट लूज होता है। ऐसे आप ये syrup तथा tablet वेट लूज करने के लिए मत लें। इसके अलावा M2 Tone syrup को अनमैरिड फीमेल ले सकते हैं या नहीं ले सकते। अगर किसी फीमेल को पीरियड आने स्टार्ट हो चुके हैं तो आप उसको ये syrup तथा tablet दे सकते हैं, चाहे वो मैरिड हो चाहे वो अनमैरिड हो। जिनको पीरियड आने स्टार्ट हो चुके हैं उन्हें ये syrup तथा tablet दी जा सकती है। अब हम जानते हैं M2 Tone syrup तथा tablet की डोज के बारे में। इसकी जो syrup की नॉर्मल डोज रहती है वो five M L to ten M L दिन में दो बार बीडी सुबह और शाम रहती है। तथा किसी को ज़्यादा प्रॉब्लम है तो डॉक्टर द्वारा इसकी डोज टेन एम एल दिन में तीन बार टी डी एस भी दी जा सकती है। के ड्यूरेशन टाइम की बात करें तो इसका ड्यूरेशन टाइम तीन मंथ तक का रहता है। इसके tablet की डोज की बात करें तो एक tablet बीडी लेने की सलाह दी जाती है सुबह और शाम एक tablet. अगर किसी को ज़्यादा प्रॉब्लम हो तो उस वक्त डॉक्टर दो tablet सुबह और दो tablet शाम को देते हैं। इसके ड्यूरेशन टाइम की बात करें तो वो भी ड्यूरेशन टाइम तीन मंथ ही रहता है। आफ्टर द फूड ये medicine लेनी होती है, खाना खाने के बाद ये medicine लेनी होती है। प्रेगनेंसी में ये syrup आपको नहीं लेना चाहिए। अगर ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है तो डॉक्टर अपने आप प्रेफर करें तो लें, आप ऐसे ये syrup प्रेगनेंसी में मत लें। इसके साइड इफेक्ट की बात करें, नोजिया, वोमिटिंग हो सकती है, आपको दस्त लग सकते हैं, आपको हार्ट बर्न हो सकता है, आपका वेट बढ़ सकता है तथा आपको कोई स्किन डिजीज़ हो सकती है। अगर आपको इनमें से कोई भी साइड इफेक्ट हो तो ये M2 Tone syrup तथा tablet लेना बंद कर दें और अपने डॉक्टर से जाकर मिलें। ये थी पूरी जानकारी M2 Tone syrup तथा tablet के बारे में। अगर जानकारी अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like share करना मत भूलें और हमारे चैनल को subscribe करें। अगली बार फिर मिलेंगे कुछ नई जानकारी लेके। Thanks for watching.